हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। सो फ्रेंड, आपका JSSC CGL का एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है और आपको अच्छे तरीके से तैयारी करना है। तो फ्रेंड, आप सभी के लिए मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर आ चुका हूं जो आपके एग्ज़ाम में इस साल दोस्तों पूछे जाने की बहुत ही ज़्यादा चांस है। इसीलिए हर एक प्रश्न को अच्छे तरीके से देखिए, ठीक है। आप लोग ज़्यादा देर नहीं कीजिएगा, ठीक है। अभी आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। तो चलिए हर एक प्रश्न को बहुत अच्छे तरीके से और बहुत ईजी तरीके से देखने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। तो देखिए पहला प्रश्न आप लोग सामने है, क्या है। पहला प्रश्न आपका है कि छोटा नागपुर की रानी या पहाड़ों की मलिका कहते हैं, किसे कहा जाता है, ये आपको बताना है, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न है। तो देख सकते हैं इसका आंसर क्या होने वाला है। तो दोस्तों जो आपका नेतरहाट है इसे हम लोग छोटा नागपुर की रानी कहते हैं। याद रखिएगा ये प्रश्न भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है और बहुत ही बार ये प्रश्न पूछा भी जा चुका है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न आप लोग सामने है कि अगला प्रश्न क्या है। यहाँ पर है कि बंगाल की शोक कहा जाता है, कि बंगाल का जो शोक है किसे कहा जाता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ऑप्शन को देख लेते हैं। तो पहला ऑप्शन है आपका दामोदर नदी को, दूसरा है कि छोटा नागपुर पठार को, उसके बाद है राजमहल पहाड़ी को, उसके बाद है तेलियागढ़ी किला को। तो कौन सा करेक्ट होगा ये आपको बताना है, ठीक है। तो दोस्तों जो आपका दामोदर नदी है इसको हम लोग बंगाल का शोक बोलते हैं। तो जो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हो, ठीक है। तो करेक्ट जवाब जो होगा कौन सा हो जाएगा, दामोदर नदी को बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद जो आपका अगला प्रश्न है ये भी आपके एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं कि क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा है कि देवघर का को कहते हैं, ठीक है, देवघर को क्या कहा जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो दोस्तों जो आपका देवघर है इसे हम लोग मंदिरों का गांव भी बोलते हैं, इसीलिए जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न भी आपका नदी से रिलेटेड है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या है कि यहाँ पर दिया गया है तिलिया जल विद्युत स्टेशन किस नदी पर स्थित है, ये आपको बताना है, ठीक है। ये जो है आपको बताना है कि जो आपका तिलिया जल विद्युत स्टेशन है ये किस नदी पर स्थित है, ये आपको बताना है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए इस क्वेश्चन का दोस्तों जो आपका करेक्ट जवाब होगा वो हो जाएगा आपका, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, मतलब ये जो है देखिए यहाँ पर ऑप्शन का थोड़ा गड़बड़ी है, ठीक है, ए के बाद सी कर दिया है, ये आपका बी हो जाएगा। ये जो ऑप्शन है ये आपका बी ऑप्शन है और ये जो ऑप्शन है, ये जो ऑप्शन देख रहे हैं ये आपका सी ऑप्शन है। तो सी आपका बिल्कुल करेक्ट होगा।
बराकर, ठीक है। आपका जो है यहाँ पर देख सकते हो जो करेक्ट जवाब होगा वो आपका हो जाएगा बराकर, ठीक है, ये जो आप लोग देख सकते हैं इधर। फ्रेंड उसके बाद जो आपका नेक्स्ट प्रश्न है जो कि इधर आप लोग देख सकते हो क्या है, यहाँ पर पूछा गया है कि मेथन बांध किस नदी पर बना है। तो आपका जो मेथन बांध है ये आपका कौन सा करेक्ट होगा, तो मेथन बांध दोस्तों बराकर नदी पर बना है, ठीक है। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर मैं अच्छे तरीके से लिख देता हूँ, ये आपका है बराकर, ठीक है। क्या आंसर हो जाएगा, बराकर नदी पर बना है, तो ये आपका बिल्कुल करेक्ट जवाब होगा। उसके बाद चलते हैं आगे। उसके बाद जो आपका अगला प्रश्न है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न क्या है कि झारखंड के पहले समाज कल्याण मंत्री में कैबिनेट मंत्री कौन थे। तो आपको यहाँ पर कैबिनेट मंत्री जो आपका पहला समाज कल्याण मंत्री थे, जिसके रूप में कैबिनेट मंत्री दोस्तों कौन बने थे ये आपको बताना है। तो जो आपका कैबिनेट मंत्री बने थे वो अर्जुन मुंडा बने थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल करेक्ट जवाब होगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं हम लोग अगले प्रश्न की ओर। देख सकते हो अगला प्रश्न आप लोगों से पूछा गया है कि दामिन ए कोह की घोषणा कब की गई है। तो दामिन ए कोह की जो घोषणा है ये हुआ था 1824 ईस्वी में। कब हुआ था? 1824 ईस्वी में इसकी घोषणा हुआ था, इसे आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगला प्रश्न, जो आपका लास्ट प्रश्न है, इसके जो आपका लास्ट हमने क्वेश्चन लाया है जो कि देख सकते हैं बहुत ही आसान है। क्वेश्चन है कि झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था, मतलब कब किया गया था। तो दोस्तों 15 नवंबर, याद रखिएगा 15 नवंबर 2000 ईस्वी को, ये हर एक स्टूडेंट को पता होगा, ठीक है। तो यही था आप लोगों के लिए टॉप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न। I hope आप लोगों को video भी पसंद आया होगा। तो अगर video पसंद आए हैं तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए एंड सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ताकि हर एक स्टूडेंट को पता चले कि इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को तैयारी किया जा रहा है। तो चलिए मिलते हैं अगले video पे, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।